नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सबी लोगों का सुवागत आता है एक और नई वीडियो में और आज की सी वीडियो में आपने डिस्कूस करेंगी कि जब आम TELLY Prime Software में सब्सक्राइब करते हैं गुरूप सेलेक्ट करते हैं तो आपने देखा होगा TAKynn斯 यहां से आपको यह पता भी होना चाहिए तो आज की इस क्लास में अपने यह डिसकस करेंगी भी हमें कमपनी में ऐसे कौन-कौन से लेजर पैचाने है जिसके उपर हमें पता होना चाहिए इस लेजर पर तो हमें GST को एपलिकेबल करने है और इस लेजर के उपर हमें GST को नोट एपलिकेबल करने है तो वीडियो का फी इंपोर्टेंट है विसेस कर उन फ्रेसर अकाउं पढ़ते हैं या कुछ लेजर ऐसे होते हैं जिसके उपर हमें जिस्टी की जुरूरत होती है लेकर उसका नोट आपनी के बिल करते हैं तो उसका हमारी जिस्टी रिटन के उपर क्या एफेक्ट पढ़ता है तो वीडियो काफी इंपोर्टेंट है सारी बात हम आपको वीडियो लागाता मिलती रहेगी और आज की वीडियो पसंद आई तो जरूर्ट लाइक करना जदा ज़्यदा इस वीडियो को शेर भी जरूर करना तो सबसे पहले अपने चलते हैं जब हम कोई लेजर क्रिएट करते हैं और लेजर हम जब करेंगे तो यह हर एक लेजर के वीडियो ये लेजर के लेजर कैंदर आपसे सारी बाते हैं निये पुछिए देगी जैसा कि हमारी कंपनी है और यह हमारी कमपणी जीस टी के अंदर नेवर्ट तो हम सब से पहले बासे लेजर के लेजर को raco कि ए जयान कि हमारे ओन पर-दो करते हैं और उसके बाद में ट सबसे पहले यहाँ पर वे एकने हैं पांच परसेंट हमने घ्रेट करता हैं और एक हैं । अब यह हमारी कंपनी के लिए पर्शेज हैं हम इसका गूरूप रखेंगे पर्शेज काउंट में तो जैसे हमने पर्शेज काउंट सेलेक्ट किया आप देखो यह जिस्टी की टीटेल आगी अब यह आपको रखना है भी यह जो लेजर हमने क्रियेट किया है इसके उपर लगेगी वह पांच लगे बारा लगे अठारा लगे ठीक ना जीस्टी तो यहां पर लग रही है तो इसलिए हमें पर्शेज के लेजर के उपर इसको एपली केबल रखना होता है उसके बाद में जो इसकी एचेशन और ऐसे की डिटेल है उसको इस पर कंपनी रखेंगे औ और यहां पर टाइप ऑफ जो सप्लाई है इसको हम सर्विस की वज़े क्या रखेंगे गूड्स को एंटरप्रेस करते हैं इस लेजर को में सेल करते हैं यह हमने प्रशेज का लेजर त्यार कि और प्रशेज के अंदर आपको एपलीकेबल रखना होगा अगर आपकी कंपनी में GST registered है और आप जो प्रशेज कर रहे हो उस प्रशेज के उपर इंपुट आपको मिलेगा उसका IT से आपको क्लेम करना है इसी तरीके से में GST 5% सेल का लेजर हमने क्रेट कर दिया और सेल का लेजर है इसका मलब गूप इसका रहेगा सेल का तो क्या इस सेल के अकाउंट क रहें रिच्टी का वह भी एजबर कंपनी और टाइप औप बूद्स को अपने क्या टाइप सप्लाई को रखेंगे गूट्स यहां पर तो यह थे थे हमने प्रशेज और सेल के लिएजर अब हमें वहाले सप्लाइर होंगी जिसे हमने बूटब पर ब्लेट कर लिए अबीन त्रेडिंग कंपनी के नाम से हैं इन से हमने गूट्स प्रचेज किया है तो यह हमारी सप्लाइर है और सप्लाइर का गूप हम किसमें रखेंगे सेंडरी क्रेडिटर में अब देखो जैसे हमने सेंडरी क्रेडिटर लिया तो यहां पर वो डिटेल नहीं पूछे एचसें की प्रोधिस्टिंद में आपका सब्रोधिसटिंद उस इसेट। अगर आप कोई customer का या किसी supplier का laser आप create कर रहे हो तो वहाँ पर दो बाते पुछी जाती है तो आपका जो supplier है वो GST में registered है या नहीं आपने जो customer का laser मनाया वो GST में registered है या नहीं इतनी detail रियल जो हमारे personal account होते हैं उसके अंदर पुछी जाती है यहाँ पर हमें क्या करना होता है उस ABC जो हमारा supplier है उसकी detail यानिकी उसका address वेगरा उसके बाद में state कौन से है राजस्तान country इंडिया रहेगी ठीक है जहाँ पर उस company का postal code pinput हम देंगी और उसके बाद में जीस्टी में registered है या नहीं है अगर यह registered है तो हम क्या करेंगी रेगुलर करेंगी ठीक है और उसके बाद में इसकी जीस्टी की detail अब यह regular के अंदर देखो आपको क्या पता चलेगा अब यह composition का यह regular का अगर आप इनसे कोई product आपने खिरिदे और उस product के उपर कोई GST tax लिखा होता है अगर वह composition का dealer होगा तो उसके उपर क्या लिखा होगा bill of supply जीस्टी नमबर तो लिखा होगा लेकिन bill of supply लिखा होगा tax invoice की दिखे और वहापर किसी भी separate tax की amount अलग से आपको नहीं दिखेगी तो वह composition का dealer होता है यह regular आ गया और यहाँ पर हम उसका जीस्टी इस तरीके से फिर हम टेक्स के लेजर भी create करेंगे जैसा कि मैंने यहाब कर दिया cgst tax और यह जो हमारे tax के लेजर बनते हैं वह बनती है duties and taxes में है ठीक है उसके बाद में duty किस टाइप की जीस्टी और यह जीस्टी में किस टाइप का टेक्स है cgst तो जाई से बात यह से से center का टेक्स है यहनकी cgstm यहां से select करेंगे अब आपके पास अलग कोई software हो सकता है को उसके अंदर center का टेक्स भी लिखा हो सकते है एक ही बात है cgst में select करके percentage of calculation हम इसको 0 रखें और इसी तरीके से एक sgst टेक्स का laser में ने create कर दिया यह भी duty यह टेक्स में रहेगा duty रहेगी gst और gst में किस टाइप का टेक्स है यह sgst का टेक्स है इसी तरीके से आप igst का बनाओके तो उसका igst select हो जाएगा इस तरीके से हम एक customer का भी laser यहां पर अब हम एक लेजर क्रेट करते हैं और इसको अब हम एक लेजर क्रेट करते हैं ओफिस एक डेसिस का ठीक है अब यह हमारी company के लिए क्या है indirect expenses है तो हम इसको indirect expenses देखेंगे तो देखो अब जैसे मैंने indirect expenses दिया तो इसने detail कूछ ली ठीक है भी यह जो आपने laser बनाया है expenses का laser है इस laser के ऊपर gst लगेगा या ने लगेगा लगेगा मतलब आपने खर्चा किया है तो आपके पास expenses होता है company का तो इस expenses के ऊपर जो जिस्टी लगते आया है उस जिस्टी का आपको ITC क्लेम करने या नहीं करने माली जी आपने क्लेम नहीं करना ठीक है लेकिन आपने इसको applicable करती है ठीक है मैं इसको आपको applicable इसलिए करूं तक कि हम इसकी आगी detail इसका effect क्या पड़ेगा उसक डालनी है यहां पर फ्रेस किया और यहां पर जो इनेबल जिस्टी की detail है इसको आपको yes रखना और उसके बाद में आपकी company regular है composition है वो डिटेल आपको डालनी है आपकी company का जो जिस्टी नमबर है वो यहां पर आपको लिखना होगा मैं यहां पर डमी को रूब में डाल देता हूँ आपकी company जो written file करती है month लिया या quarterly है वो आपको detail यहां पर डालनी है उसके बाद में सारी detail आपको यहां पर mention कर देगी है ठीक है control एक के साथ इस window को मैंने accept कर दिया अब हम एक purchase की entry करते है अब मैं तारीक यहां पर ले ले हैंगे और उसके बाद में ABC trading company हम stock item लिख लेते हैं एक हमने A1 के नाव से stock item बना लिए यह मैं dummy बना रहा हूँ यूनिट इसके मैं एक बार pieces ले रहा हूँ और यहां पर इसका UKC code है यहनकि unit quantity code वह भी हमारा pieces रहेगा यह सारी बात है में GST के अंदर mention करना जरूरी होता है और उसके बाद में यहां भी पूछेगा भी GST applicability या नई है तो GST applicable है क्योंकि यह X की process हम कर रहे है यहां पर इसकी accession की detail है वो हम यहां पर specify detail hair के अंदर click करेंगे यहां पर इसका accession code यहां पर mention करेंगे उसके बाद में GST की rate पूछेगा भी इसके उपर कितने percent का GST लग एक ठीक है रुपीज ले लिए मैंने 101 एक यह quantity हम यहां पर ले लेते हैं 12 ठीक है और यहां हमने जो GST 5% प्रसेज का laser create किया था वो laser यहां पर आ जाए ठीक है और इसके बाद में यहां पर जो detail हमने डाली थी stock item की A1 की वो detail यहां से अगर आप चाहों तो modify भी कर सकते लग गया कोई दिक्कत नहीं इंटरपैस हमने किया और इस वाव्चुर को मैंने सेव करते हैं अब इसी तरीके से हमें एक सेल की इंट्रीवी करते हैं कि कस्टमर हमारा था रांसिंग का आइटम A1 हमने कर दी दो पिसल हमने सेल कर दिये और एक का जो रेट हमने डाल जी हमा हो इं Значит करते है हमने इसको इंट्री करते है यह बैसिक बात है हम प्रकेद्व की इंट्री कलते में आप हम हम ऊप्सी स्ऩंस त्थी É सब्सक्रांद दिखा लिए ये साथी ट्रांदक्शन हमने कर देंग है अब देखो इसका एफेक्ट आपको कह देखने को मिलेग पध्व जतिиком पर जूह स्ट्रें अब जो तो भी इस पयर पर जाकि या अगर आप शोटकुट जाना चाहिए तो आपको ओपर एडिंग में दिखे रहे है यह वाला ओप्सन यहां पर आपको एल्ट जी प्रेस करने और यहां पर आपको स्लेक्ट करने जिस्टी आर कौन सी है हमारी सेर की रिटर जाएगी तो जिस्टर वन स्लेक्ट करें है ठीक है हमने माई मंत में इंट्री करिए तो एक पांस से लेके 155 . अब यहां दिखोंगे यहां आपको अंशन ञेशंग आपको ऑन्री प्रांजेक्ஸन्स रेंग है आपाने एक जो ट्रांजेक्शिंए उसके उपकी कोई-एर है क्यास के उपर क्लिक करते एंटर प्रेस्ट करेंगी तो जहां किया dieß लेश्टे keeps the नौक्त स्पिर करेंग या फिर आपने वह सई नहीं डाली है ठीक है इंटरफेस करेंगे अब देखो इसकंदर किसी टाइब की quantity नहीं पुचिये ठीक है यहां पर डालेंगे अब यहां कह सकता है आपका जो कि अमाउंट है यहां पर आपने कोई अमाउंट इसके अच्छेशन कोड बेगर आपने यह गर्टा लगा ठीक है नू डेट हम एक जार दो हजार जोई से यहां पर कर देंगी टैक्सेबल रेट आपके सही है या निया वह भी आपको चेक कर लेना एक पार एंटरप्रेस करें करेंगी ठीक है अब देखते हैं इसके उपर क्या पड़ेगा अब यह देखो अभी यहां पर एक और दिखा रहा है इन्वेलिट और मिसिंग आपकी जो जीश्टिक की डिटेल से रिलेटल वह सही नहीं है अब इसके अंदर आपके पता होना चाहिए आपने यह प्रोडेक बनाया है इसकी जो वेल्यू है वह सही है या नहीं ठीक ना इसकी डिटेल इसके लिए मारे से यह कुछ आजाए स्टोक आइटाम वाइज अगर आपने देखते हैं तो एवन है ठीक ना अब इसकी टैक्सवेर वेल्यू आ रही है अब यहां पर इसकी जो डिटेल है अब जैसे एटेशन कोड़ सही हुआ तो वह डिटेल है जो सही होगी अब वह जैसी सही होई तो यह हमारी बी टू सी की अंदर इसके ट्रांजेक्शन आ गईगी ठीक अब यहां पर देखो कि आपके जो अनसंटेंट ट्रांजेक्शन से वो जिरो आ रही है ठीक है और यहा लेकिन अब हमने जो एक इंट्री करेंटी ओफिस एक्सपेंसिस की एक बर हम उसे लेजर को लटर करते हैं अब इसके अंदर हमने यहां पर एप्लिकेबिल किया थी अब महाली जी आपने इसके अंदर डिटेल के अंदर यहां लिख दिया भी एकशसन कोड इसका कुछ आप लेजर आपने ओपन करके देखते हैं अकाउंट्स बुक लेजर पे चलते हैं वापिस इसकी इंट्रिय मोडिफाइब कर देते हैं वापिस इसकी जीश्टी रिटन के उपर अपने चल के देखते हैं क्या इशक्ष पड़ेगा इसका अब वह जो डिटेल्स हा रही है वह उसकी डिटेल यहां पर इसने किसी भी टाइप की कोई एरर है जो फिलाल नहीं दिखाई है अगर यह डिटेल है अगर बात करें सेल वाड़ जो इसकी डिटेल है ट्रांजेक्शन और यह ओफिस एक्सपेंसिस की अब यह क्या दिखा रहा देखो नोड रिलिवेंट ओन डिस रिटन यान कि दो ऐसे वाउचर से हैं जो इस रिटन के अंदर नहीं है कौन-कौन से नही अगर आपको यह इस टाइब की एक्सपेंसिस की अगर कोई इंट्री की यह एरर यह आपर देगा विए आपने इसके उपर कोई चार्ज या वो नहीं किया हुए हम एक बार इसको जितना हमने प्रचेज किया था उसका ITC पर आ रहा है या नहीं आ रहा है यहां पर भी किसी भी टाइब की कोई एरर नहीं मतलब अभी तक आपकी यह जो सॉप्ट्वेर है रिटर प्रोपर सही बना रहे है और यहां आपका जो ITC है वो ITC आपका एस पर प्रचेज था वो बिल्कुल सही आ रहा है तीस तीस रुपर यानिकि हमारी अभी जिस्ट्य इसने अभी फिलाल किसी भी टाइब कोई एरर नहीं दिया और हो सकता है अब जब आप रिटर बनाओ कुछ ऐसे लेजर हम क्रिएट करेंगे जो होंगे जिसे हमें एक लबाइसी लेजर को वापिस एक मोडिफाई करके देखते हैं सेल वाड़े लेजर को हमने डिस्पले ग और यहां पर हमने इसको कुछ राउंड ओफ कर दिया इंटरपेस किया अब अब आपी समझेट यह वन पे चल के देखते हैं अब यहां पर भी इसने किसी टाइप की एरए जो नोई शो करी क्योंकि अगर यहां पर जो आपकी क्रेक्शन नीडेट के अंदर जो ओप्सन आएगा यहां पर आपको डिटेल है जो दिखा देगा अब हमने उस लेजर को एपलीकेबल भी कर दिया लेकिन उसके उपर हमने जो चार्जर नहीं किया तो ऐसे सिती के अंदर आपको पता है भी इस टाइप के एकस्पैसिस है जिसके उपर हमें जो नहीं करने है तो उन लेजर को आप पहले से ही आप नोट एपलीकेबल करके रखिएगा ताकि आपको इन फ्यूचर जीस्टी से रिलेटेड कोई दिक् करने हैं तो एसे लेजर से आपको नोट एपलीकेबल करना है लेकिन आपको पड़िया तो आपके जिसको नूट एपलीकेबल नहीं करेगा हम इसको एक बार करके दिखाते हैं अपों लेजर पर चलते हैं एपने और सेल का लेजर हमने हैं सलेक्ट कर एंदर एंटरप्रेस किया और उसके बार में हम एक सेल का लेजर इंट्री करते हैं सेल तो की 14 अधर की अंदर के दिए करते लेते नहीं कि आप देखोगी इसके पढ़र की टैक्स की क्यल क्यों क्योंकि तेक्व क्योंकि यह गिएक स्वाइबूर को यह बता दिया वे है आपको इसके वपर जो चार्ज करना ही नहीं है और जैसे जिसको गूट्स रखना है और जिसके इसको एपली केबल कर देंगे तो आप देखोगे यहाँ पर यह टैक्स लगना ऐटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो आपको यह जिसके ओपर जिसके लगेगा उसको आपको एपली कब करने करने अधरवाइज आप उन दूसरे लेजर को एगनोर जूरूर कर देना उसको नौट अपली केबल ही करना नहीं तो आपकी जिसके रवन के अंदर वह बारी बारी आपकी वह एर रा जो शो करे गए करेगा आई होप कि आपकी इस वीडियो से सारी वह जो कंशूजन था वह किस-किस टाइप के उपर हमें GST को एपलिकेबल करना होता है और कौन-कौन से लेजर के उपर हमें नोट एपलिकेबल रखना होता है तो वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर देना ज्यादा स्यादा वीडियो को शेर भी जरूर